Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों जैसा कि आपने रिसेंटली देखा होगा, जो लोकसभा का चुनाव हुआ था उसमें राहुल गांधी इन्होंने दो सीट पर चुनाव लड़े थे, एक तो आपका रायबरेली और दूसरा wayanad. अभी क्या हुआ है कि राहुल गांधी जी ने wayanad seat पर रेजिग्नेशन दे दिया है। ये खबर आप देख सकते हो, Congress leader Rahul Gandhi resigns from Wayanad Lok Sabha seat. तो यहाँ पर कई बच्चे पूछ रहे थे कि सर इसमें नियम क्या है, मतलब कि यहाँ पर अगर कोई पर्सन दो सीट्स पर लड़ता है चुनाव तो यहाँ पर क्या उसको विड्रॉ करना पड़ता है, क्यों करना पड़ता है, और यहाँ पर ऐसा नियम है ही क्यों, मतलब कि ऐसा कर देना चाहिए ना कि सिर्फ एक ही सीट पर यहाँ पर चुनाव लड़ा जाए, अदरवाइज क्या होगा कि वापस से इलेक्शन होगा। और साथ ही साथ मैं आपको यह भी बता दूं कि भारत के अंदर 1996 के पहले अगर आप देखोगे तो कुछ अलग नियम था और काफ़ी चौंकाने वाली बात थी, वो भी मैं आपको बताऊंगा। काफ़ी कुछ आपको जानने को मिलेगा इस वीडियो में। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आप सबको ये भी बता दूं कि आज से हमारा जो UPSC GS foundation batch है 2025 के लिए ये स्टार्ट हुआ है तीन लैंग्वेजेस में। कोई भी आप लेना चाहते हैं जिसके अंदर आप Prelims, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ की कंप्लीट प्रिपरेशन कर पाएंगे। इसके अंदर आपको live classes, personal mentor, test series, 18 UPSC के बुक्स आपके घर तक डिलीवर किए जाएंगे। तो आपको हमारे वेबसाइट ऐप पर जाना है या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक और आपको यूज करना है ये कोड ANKITLIVE, ताकि आप मैक्सिमम जो discount है वो ले सकें। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए जैसा कि मैं आपको कह रहा था कि राहुल गांधी जी ने इस बार दो सीट पर चुनाव लड़ा। अब देखिए क्या है कि 2019 के चुनाव में अगर आप देखोगे तो राहुल गांधी जी ने अगेन दो सीट पर चुनाव लड़ा था, लेकिन अमेठी में वो हार गए थे और wayanad में वो जीते थे। तो यहाँ पर जाहिर सी बात है कि दोबारा इलेक्शन होने का कोई सवाल खड़ा नहीं होता है, क्योंकि अमेठी में 2019 में आपको याद होगा स्मृति ईरानी जी जीती थी, तो वहां पर ऑलरेडी वो जीत गई। फिर wayanad में राहुल गांधी जी जीत गए। तो यहाँ पर दोनों जगह से जो कैंडिडेट हैं वो आपका मौजूद हैं। लेकिन 2024 में क्या हुआ है कि रायबरेली से भी वो जीत गए हैं और साथ ही साथ जो केरला में wayanad seat है वहां से भी वो जीत गए। तो इसको देखते हुए उनको डिसाइड करना था कि कौन सा सीट वो रखेंगे। तो फाइनली उन्होंने डिसाइड किया है कि जो रायबरेली वाला सीट है, जहां पर पहले सोनिया गांधी जी सांसद थी, वो वाला सीट वो रखेंगे और wayanad वाला सीट वो विड्रॉ करेंगे। और आप देख सकते हो यहाँ पर उन्होंने ये डिसीजन, अ, लोकसभा को बताया। लोकसभा सेक्रेटरिएट की तरफ से फाइनली जो नोटिफिकेशन है वो जारी कर दिया गया है और उसके अंदर इसी का मेंशन है। और मैं आपको बता दूं कि इसको लेकर काफी ज्यादा चर्चा हुई कांग्रेस पार्टी के अंदर। बेसिकली जो मल्लिकार्जुन खड़गे हैं, कांग्रेस के प्रेसिडेंट हैं, उनकी तरफ से उनके घर पर डिस्कशन हुआ था इसको लेकर कि राहुल गांधी जी को कौन सा सीट रखना चाहिए। तो फाइनली ये डिसाइड किया गया कि wayanad seat वो रख, जो है wayanad seat वो छोड़ेंगे। तो अब क्वेश्चन ये है कि wayanad seat का होगा क्या। देखिए सिंपल सी चीज़ है, छः महीने के अंदर वहां पर बाईपोल होगा, जिसको दोबारा इलेक्शन कहते हैं। इनकेस अगर मान लो किसी कैंडिडेट की डेथ हो जाती है, विड्रॉ कर जाता है, एंटी डिफेक्शन लॉ लग जाता है, तो छः महीने के अंदर वहां पर इलेक्शन कराना जरूरी होता है और इसको हम बाईपोल कहते हैं। तो क्योंकि राहुल गांधी जी ने wayanad वाला सीट छोड़ा है और इसको देखते हुए अब क्या हुआ है कि कांग्रेस पार्टी ने डिसाइड किया है कि प्रियंका गांधी जी, जो राहुल गांधी जी के सिस्टर हैं प्रियंका गांधी, वो चुनाव में उतरेंगी पहली बार और वो wayanad बाईपोल में खड़ी होंगी, ऐसा बोला जा रहा है। और मैं आपको बता दूं कि अगर वो चुनाव जीत जाती हैं तो पहली बार ऐसा होगा गांधी फैमिली के तीनों मेंबर, सोनिया गांधी जी, राहुल गांधी जी और प्रियंका गांधी, ये तीनों पार्लियामेंट के सदस्य बन जाएंगे। वैसे मैं आपको बता दूं सोनिया गांधी जी लोकसभा का चुनाव नहीं लड़ी थी, वो इस समय राज्यसभा की सांसद हैं, वो आपको ध्यान में रखना है। लेकिन मैं आपको एक और चीज बता दूं कि यहां पर कांग्रेस पार्टी को अभी जो लोकसभा का चुनाव हुआ था उसमें 99 सीट्स मिला था, लेकिन क्योंकि अभी के लिए राहुल गांधी जी ने विड्रॉ कर लिया है wayanad seat से, तो इनकी जो संख्या है कांग्रेस पार्टी की वो 98 सीट्स पर आ गई है। खैर, इसको देखते हुए जो बीजेपी है उन्होंने डायरेक्टली अटैक किया है कांग्रेस पार्टी के ऊपर, राहुल गांधी जी के ऊपर, कि एक तरह से आरोप लगा है कि ये wayanad के लोगों के साथ इंसल्ट है। मतलब बीजेपी ये कह रही है कि अगर आप चुनाव लड़ना चाहते थे दोनों सीट पर, तो आपको याद होगा पहले wayanad में चुनाव हुआ था, तो जब wayanad में चुनाव हुआ था राहुल गांधी जी खड़े थे, तो उन्होंने बताया नहीं कि मैं रायबरेली सीट से भी चुनाव लड़ूंगा। तो इसकी वजह से बीजेपी अटैक कर रही है और कह रही है कि अगर आप दोनों सीट पर लड़ना चाहते भी थे तो आपको पहले इन्फॉर्म करना चाहिए था wayanad के लोगों को कि मैं दोनों सीट से खड़ा हूंगा, लेकिन आपने ऐसा नहीं किया। खैर, मैं आपको बता दूं हिस्टोरिकली जो है ये कोई बहुत ऐसा नहीं है कि अनकॉमन है कि एक कैंडिडेट दो सीट या उससे ज़्यादा पर चुनाव लड़ता है। इनफैक्ट अभी रिसेंटली क्या हुआ था, स्टेट असेंबली का भी इलेक्शन हुआ था उड़ीसा में, तो जो चीफ मिनिस्टर थे नवीन पटनायक, ऑल्दो उनकी पार्टी हार गई है, तो वो उन्होंने भी दो सीट पर चुनाव लड़ा था, ठीक है, जिसपे एक एक सीट पर तो वो हार भी गए थे लगभग 16,000 वोटों से। खैर, क्वेश्चन अब यहां पर यह है कि कानून क्या कहता है, इन सबसे रिलेटेड कानून है क्या, नियम क्या कहते हैं। मैं आपको बता दूं, रिप्रेजेंटेशंस ऑफ पीपल एक्ट 1951, इसके अंदर यह लिखा हुआ है कि अगर कोई कैंडिडेट एक या दो सीट से भी चुनाव लड़ना चाहता है तो ही और she is permitted, वो चुनाव लड़ सकते हैं। लेकिन यहां पर यह भी लिखा हुआ है इस एक्ट के अंदर सेक्शन 70 में कि चुनाव जीत, अगर चुनाव खत्म होने के बाद दोनों सीट पर अगर उनकी जीत होती है तो उनको एक सीट छोड़ना होगा, मतलब एक कैंडिडेट दो सीट को रिप्रेजेंट नहीं कर सकता, यह ध्यान में रखना है। और इसी की वजह से कैंडिडेट को एक सीट ही चुनना होता है।
और ये करने का कारण इसीलिए है ताकि एक पर्टिकुलर पर्सन के पास कई सारा रिप्रेजेंटेशन ना आ जाए। जाहिर सी बात है कि अगर आप एक पर्टिकुलर सीट को रिप्रेजेंट कर रहे हो, आपके ऊपर बहुत सारी जिम्मेदारी होती है, वहां के लोगों की आवाज बनकर आपको पार्लियामेंट में बोलना होता है, ठीक है। तो आप इसकी वजह से एक कैंडिडेट एक ही सीट को रिप्रेजेंट कर सकता है। साथ ही साथ फेयर इलेक्शंस को प्रमोट करने के लिए भी ऐसा किया गया था। लेकिन एक इसमें इंटरेस्टिंग चीज क्या है, इंटरेस्टिंग चीज यह है कि 1996 के पहले तक अगर आप देखोगे तो यहां पर एक कैंडिडेट कितने भी सीट पर चुनाव लड़ सकता था। जी हां, अगर एक कैंडिडेट चाहे तो 10 सीट पर अगर चुनाव लड़ना है, जैसे मान लो अगर मैं कहता हूं कि उत्तर प्रदेश में टोटल 80 सीट है, तो एक कैंडिडेट अगर 80 के 80 सीटों पर चुनाव लड़ना चाहता था तो उसको इजाजत थी। अगर देश में 543 लोकसभा के सीट्स हैं, अगर एक कैंडिडेट सभी के सीट 543 सीट्स पर चुनाव लड़ना चाहता था तो भी उसको अलाउड था 1996 के पहले। लेकिन अब यहां पर प्रॉब्लम होने लगा, एक कैंडिडेट बहुत सारे सीट्स पर चुनाव लड़ने लगे और इसी की वजह से आप देख सकते हो यहां पर अमेंडमेंट किया गया 1996 में इस कानून में, और ये आपको मिलेगा सब सेक्शन 33(7 के अंदर, जिसमें यह बोला गया कि एक कैंडिडेट मैक्सिमम 2 सीट से ही चुनाव लड़ सकता है, उससे ज्यादा नहीं लड़ सकता। मैं आपको कुछ एग्जांपल बताता हूं। 1957 में अगर आप देखिए अटल बिहारी वाजपेयी जी, उन्होंने 3 सीट पर चुनाव लड़ा था, मथुरा, लखनऊ, बलरामपुर, लेकिन उनको बलरामपुर पर जीत हासिल हुई थी, करीब 51 या 52% वोट उनको मिले थे। फिर इसके अलावा 1962 में भी उन्होंने 2 सीट्स पर चुनाव लड़ा, 91 में विदिशा लखनऊ से लड़ा। इसके अलावा एल के आडवाणी जी भी आप देख सकते हो नई दिल्ली और गांधीनगर से चुनाव लड़े थे। सोनिया गांधी जी बेल्लारी और अमेठी से 1999 में चुनाव लड़ी थी। लालू प्रसाद यादव अगेन आप देख सकते हो, मुलायम सिंह यादव, इनफैक्ट नरेंद्र मोदी अभी करंट प्राइम मिनिस्टर आपको पता है 2014 में जब वो मुख्यमंत्री थे गुजरात के और पीएम के कैंडिडेट थे बीजेपी की तरफ से 2014 के लोकसभा में, तो तब भी उन्होंने गुजरात के वडोदरा और यूपी के वाराणसी से चुनाव लड़ा था और दोनों से वो जीते थे। लेकिन वडोदरा वाली सीट उन्होंने खाली कर दी थी और उन्होंने वाराणसी चुनाव, और तब से लेकर अभी तक वो वाराणसी से ही जीतते आ रहे हैं। और बाकी राहुल गांधी का मैंने आपको बता ही दिया। लेकिन देखिए आपके मन में सवाल आएगा कि 1996 के पहले जब ये नियम था कि एक कैंडिडेट कितने भी सीट्स पर चुनाव लड़ सकता है, तो इसके ऊपर लिमिट क्यों लगाया गया कि मैक्सिमम 2 ही सीट पर चुनाव लड़ सकता है। इसका कारण यहां पर यह बोला गया कि देखिए अगर एक कैंडिडेट मान लो 10 सीट पर चुनाव लड़ता है और दसों सीट पर वो जीत जाता है, तो इस केस में दोबारा बाईपोल होगा, क्योंकि उसको चुनना तो एक ही सीट है, तो बाकी के 9 सीट्स पर तो उसको बाईपोल कराना पड़ेगा दोबारा चुनाव। इसके लिए खर्चा ज्यादा है, बहुत ज्यादा मेहनत लगेगी, तो ये सब कराना ना पड़े, इसको देखते हुए यहां पर रिस्ट्रिक्शंस लगाया गया, लिमिट लगाया गया। और ओवर the years अगर आप देखोगे तो इलेक्शन कमीशन का यही कहना है कि हम चाहते हैं कि सिर्फ एक कैंडिडेट एक ही सीट से चुनाव लड़े। यहां पर क्या होता है, फिर दोबारा चुनाव करने में पब्लिक का पैसा, रिसोर्सेज, काफी कुछ यहां पर खर्च होता है। खैर मैं आपको यह भी बता दूं कि मामला सुप्रीम कोर्ट में भी गया था। आप देख सकते हो बीजेपी के एक मेंबर हैं अश्विनी उपाध्याय, लॉयर, 2023 में उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक पिटीशन भी फाइल किया था और कहा था कि जो 1951 का रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट है उसका सेक्शन 33(7 इसको इनवैलिड करार देना जाना चाहिए। मतलब कि वो चाहते हैं कि देखिए अगर देश के अंदर वन पर्सन वन वोट है, हर एक नागरिक के पास एक वोट का अधिकार है, सो सेम चीज कैंडिडेट के ऊपर भी अप्लाई होना चाहिए, वन कैंडिडेट वन कॉन्स्टिट्यूएंसी। एक कैंडिडेट को ज्यादा कॉन्स्टिट्यूएंसी, एक से ज्यादा कॉन्स्टिट्यूएंसी पर चुनाव लड़ने का हक नहीं होना चाहिए। ऑल्दो सुप्रीम कोर्ट ने ये पिटीशन डिसमिस कर दिया और कहा कि ये लेजिस्लेटिव मामला है, अगर पार्लियामेंट चाहेगी तो वो इसके ऊपर अमेंडमेंट कर सकती है। लेकिन यहां पर बार बार उनका यही कहना था कि लॉ कमीशन, इलेक्शन कमीशन सभी इस चीज को जो है सपोर्ट करते हैं। इनफैक्ट मैं आपको एक और चीज बताता हूं, 2002 में नेशनल कमीशन ने रिकमेंड किया था कि जो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स हैं जो कई बार डमी के तौर पर उतारे जाते हैं उनको डिस्करेज करना चाहिए, उनको इलेक्शन में खड़े होना अलाउ नहीं करना चाहिए। बेसिकली क्या होता है ना कि मान लो अगर आप चुनाव लड़ना चाहते हो और आपको पता है कि आपको 50 वोट भी नहीं मिलने वाले हैं, फिर भी आप अपना फेमस होने के लिए बस आप चुनाव में आपने दाखिल कर दिया, तो इससे होगा क्या कि आपको पता है ईवीएम मशीन है, अब उसकी लिमिट है ना कि यहाँ पर कितने लोगों का नाम लिखा जाएगा। अब मान लो 500 लोग चुनाव लड़ रहे हैं, तो आप सोचिए कितने सारे ईवीएम मशीन यहाँ पर रखने होंगे, तो बहुत सारा कॉस्ट आता है। इसी की वजह से देखिए क्या हुआ, इलेक्शन कमीशन ने एक काम किया और वो ये है कि पहले अगर आपको चुनाव लड़ना पड़ता था तो आपको सिक्योरिटी डिपॉजिट जमा करनी पड़ती थी, ढाई सौ रुपये असेंबली सीट के लिए और पाँच सौ रुपये लोकसभा सीट के लिए। लेकिन इसका जो डिपॉजिट है ये बढ़ा दिया गया और इसको कर दिया गया दस हजार रुपये असेंबली सीट के लिए और पच्चीस हजार रुपये लोकसभा सीट के लिए। ये आपको सिक्योरिटी डिपॉजिट करना पड़ता है। अब ये डिपॉजिट कैसे आपको वापस मिलेगा? कम से कम आपको अगर वन सिक्स्थ वोट मिल जाएंगे तो आपको ये डिपॉजिट वापस मिल जाएगा। खैर इसके अलावा भी अगर आप देखेंगे जुलाई 2004 में भी चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने प्राइम मिनिस्टर को रिकमेंड किया था सेक्शन थ्री थर्टी, थर्टी थ्री सेवन को इनवैलिड कर देना चाहिए, हटा देना चाहिए और ये करना चाहिए कि कैंडिडेट सिर्फ एक ही सीट से चुनाव लड़ सके। और मान लीजिए अगर इसको कंटिन्यू भी रखा जाता है तो जो बाईपोल कराने का खर्चा है, दोबारा इलेक्शन कराने का खर्चा है, अगर मान लो जैसे अभी राहुल गांधी जी दोनों सीट पर चुनाव जीत गए हैं तो यहां पर wayanad में दोबारा चुनाव होगा, तो उस चुनाव का जो पूरा खर्चा है वो राहुल गांधी जी पे करेंगे। ऐसा यहां पर कोशिश किया गया था, चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने खुद प्राइम मिनिस्टर को बोला था 2004 में ऐसा करने के लिए और कहा कि देखिए अगर असेंबली सीट में अगर दो सीट से कोई चुनाव जीतता है तो 5 लाख रुपए उसको जमा करने होंगे, देने होंगे, और अगर मान लो लोकसभा सीट वो दो जगह से जीतता है तो 10 लाख रुपए उसको देने होंगे ताकि दोबारा वहां पर उस जगह पर चुनाव कराया जा सके। इनफैक्ट लॉ कमीशन ने भी टू फिफ्टी फिफ्थ रिपोर्ट में 2015 में इलेक्शन कमीशन के इस सजेशन से एग्री किया था। तो दोस्तों आपका क्या कहना है इसको लेकर, आप क्या सोचते हैं? बट I hope कि इस वीडियो के माध्यम से ये जो चर्चा चल रही थी राहुल गांधी जी के बारे में, दो सीट्स पर चुनाव लड़ते हैं, इससे नियम क्या है, बहुत से आप में से लोग मुझसे पूछ रहे थे सोशल मीडिया पर हर जगह कि प्लीज इस पे वीडियो बनाइए। I am sure कि आपको अच्छा लगा होगा इसके बारे में जान के। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या आप बता सकते हो कि सेल्फ रिलायंस ऑफ वुमेन, मतलब economic self reliance of women ensure करने के लिए रिसेंटली कौन से स्टेट गवर्नमेंट ने एक स्कीम लॉन्च की है जिसका नाम है मातृ वंदन योजना? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, आज से हमारा जो UPSC का बैच है दोस्तों स्टार्ट हो चुका है। Don't miss this if you are preparing for 2025 UPSC। And इसके अंदर आपको पूरी तैयारी कराई जाएगी, आपको कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं लेना है। You can just use this code ANKITLIVE to get extra discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।